ओम नमस्षिवाय जै महाकाल सासर कहता है कि यदि भगवान शंकर को अतिसीगर प्रशन करना है तो उनके शोरूप सिवलिंग की पूजा कानी चाहिए दोस्तों तिरने सिवपराण के अंतरगत अगर आप काले सिवलिंग की पूजा करते हैं या फिर जल चढ़ाते हैं तो काले सिवलिंग में ब्रह्मा विश्णु महास का वास होता है ब्रह्मा जी अपने चारों मुखे साथ काले शिवलिंग में विराजमान है सिव जी अपने पाँचों मुखे साथ विराजमान है और ब्रशनु जी अपने हजारों मुखे साथ काले शिवलिंग में विराजमान है और वहीं काले सिवलिंग के अंदर समस्त नकरात्मक उजा और सुषित करने की छंदा भी होती है वहीं अधि हम सफे सिवलिंग की पूजा करते हैं तो सफे सिवलिंग में दो सवरूप बिराजमान है एक हमारे देवधी महादेव और हमाई जगद जन्नी जगदम्मा माता पारवधी अपने पुत्र और वेटियों के साथ बिराजमान है वहीं सफे रंग को सांती का प्रतिक माना जाता है अगर आप अपने जियों में सांती चाहते हैं तो आपको सफे सिवलिंग की पूजा करनी चाहिए हर हर महादेव